फ्रेंड, मैं SANJANA MAM और gyan_godavari एजुकेशनल सेंटर पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं TRANSFER_OF_PROPERTY का एक्ट नंबर 4। तो आज हमारे अपने चैनल पर, आपके चैनल पर सभी के लिए एक नया हम सब्जेक्ट लेके आए हैं लॉ का ही, BIHAR JUDICIARY स्पेशली, यानी कि TRANSFER_OF_PROPERTY का एक्ट नंबर 4। आज हमें जानना है TRANSFER_OF_PROPERTY कैसे पढ़ना है और TRANSFER_OF_PROPERTY का जो सब्सटेंटिव लॉ का पार्ट है, जिसको हम कहते हैं कि एक मौलिक विधि, जो कि BIHAR JUDICIARY में स्पेशल टॉपिक आने वाला है। आज हम उसको शेयर करने वाले हैं कि कितने सेक्शन होते हैं, कितने चैप्टर होते हैं, और आज आपको स्पेशल रूप से एक गुरु मंत्र बताते हैं कि इसको पढ़ने का तरीका क्या है। और दूसरी चीज़, इसमें जो आप देखेंगे कि स्पेशल BIHAR JUDICIARY के लिए आपको 10 से 12 क्वेश्चन मिलने वाले हैं जो आज हम बताने वाले हैं। मोस्ट टॉपिक आपका जो है कि प्रॉपर्टी का ट्रांसफ़र कैसे किया जाता है, कौन-कौन सी प्रॉपर्टी होती हैं, किसमें ओनरशिप जाता है, किसमें इंटरेस्ट जाता है, आज हम यही देखने वाले हैं। और TRANSFER_OF_PROPERTY ऐसा सब्जेक्ट है कि वो आपको समझ में भी आएगा, क्योंकि अधिकतर लोगों को TRANSFER_OF_PROPERTY पहली बार में समझ में नहीं आता है, लेकिन आज हमको, आज हम आपको ऐसा इजी वे में इसको समझाएंगे जो आपको चीज़ें समझ में आएंगी, आपको सेक्शन भी समझ में आएगा। सिर्फ आप खोल लीजिए अपना बेयर एक्ट और आ जाइए बेयर एक्ट पर, उसके इंडेक्स पर, कि हमको पहले कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना है, TRANSFER_OF_PROPERTY पढ़ना है, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना है, जैसे हमने आईपीसी देखा, सीआरपीसी देखा और इंडियन एविडेंस एक्ट देखा, उसी तरीके से आज हमको जो देखना है TRANSFER_OF_PROPERTY को कैसे पढ़ा जाए। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट हम नहीं करेंगे, आज आते हैं मोस्ट टॉपिक यानी TRANSFER_OF_PROPERTY का एक्ट नंबर 4, जिसको 1 जुलाई 1882 को इन्फोर्स किया गया। तो कोई भी जब एक्ट बनाया जाता है तो जब समाज में उसकी ज़रूरत होती है, लगता है कि एक एक्ट बनाया जाए, तो आप लोग जानते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते ही हैं कि पार्लियामेंट एक विधि बनाकर इन्फोर्स करा देती है, वो आप प्रोसेस जान लेंगे एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ। तो जब हम देखते हैं कि अगर प्रॉपर्टी का लोग गलत तरीके से यूज कर रहे थे, गलत तरीके से ट्रांसफर कर रहे थे, बेनामी चली आ रही थी, तो कैसे संपत्ति का ट्रांसफर किया जाए, कैसे संपत्ति का उपयोग किया जाए, आज यही हम पढ़ने वाले हैं मोस्ट मोस्ट टॉपिक अपने YouTube चैनल यानी कि gyan_godavari में। आज आपको एक नई चीज मिलने वाली है जो आपके BIHAR JUDICIARY में आपको कई सारे क्वेश्चन मिलेंगे। अभी हम क्वेश्चन भी डिस्कशन कर लेंगे। तो आज आते हैं 1 जुलाई 1882 को ये बनकर तैयार हुआ और इसमें आप देखेंगे तो चैप्टर 8 है और सेक्शन 137 है। अब बात आती है कि हमने ये तो देख लिया कि आपके यहाँ से दो क्वेश्चन बन गए हैं। सबसे पहले ये कौन सी विधि है ये एक सब्सटेंटिव लॉ का पार्ट है, यानी मौलिक विधि है। दूसरी बात इसमें एक और बात आती है, ये कब लागू हुआ तो आप बता देंगे 1 जुलाई अठारह सौ बयासी को ये लागू हो गया। और आप इसमें को बता देंगे कि इसमें कितने चैप्टर हैं, तो आप बता देंगे इसमें 8 चैप्टर हैं और इसमें कितने सेक्शन है, 137 सेक्शन है। अब बात आती है कि प्रॉपर्टी तो हमारे पास है तो हम उसको ट्रांसफर कैसे करें, दूसरे को कैसे दे प्रॉपर्टी। तो आप दो तरीके से प्रॉपर्टी को ट्रांसफर कर सकते हैं, यानी कि पक्षकारों के कार्य द्वारा संपत्ति का ट्रांसफर किया जाएगा, दूसरा विधि के प्रवर्तन द्वारा। अगर आप प्रॉपर्टी का ट्रांसफर कर रहे हैं तो कैसे करेंगे, तो ये भी जानने की जरूरत है। तो पक्षकारों के कार्य द्वारा जो संपत्ति का ट्रांसफर हो रहा है वो कैसे हो रहा है, या तो आप संपत्ति को बेचेंगे, विक्रय करेंगे, या प्रॉपर्टी को मॉर्गेज करेंगे, या प्रॉपर्टी को लीज, यानी कि आप उसको क्या करेंगे, उसको आप जो है लीज करेंगे यानी पट्टा करेंगे, और आप गिफ्ट करेंगे या बिल ऑफ एक्सचेंज करेंगे। तो कहने का मतलब है कि संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी का एक्ट नंबर 4 में पक्षकारों के कार्य द्वारा बाय एक्ट, तो आप कैसे कैसे कर सकते हैं प्रॉपर्टी का ट्रांसफर। आप 5 तरीके से कर सकते हैं। पहला, आप संपत्ति को बेचकर कर सकते हैं, दूसरा, आप संपत्ति को बंधक रख के कर सकते हैं, तीसरा, आप पट्टा करके कर सकते हैं, लीज जिसे कहा जाता है, चौथा, आप बिल ऑफ एक्सचेंज कर सकते हैं, और पांचवा गिफ्ट कर सकते हैं। अब हमें यह जानना है कि पांचों तरीके से तो प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी का ट्रांसफर हो रहा है, लेकिन एक कौन सा काम है जो विधि के प्रवर्तन द्वारा हो रहा है। तो विधि के प्रवर्तन द्वारा प्रॉपर्टी ट्रांसफर की जा रही है तो बाय सक्सेशन एक्ट में हम चले जाएंगे और वसीयत यानी विल में चले जाएंगे। तो आप जानते हैं विल कब एक्सेप्ट की जाती है, जब कोई व्यक्ति मर जाता है और तब विल इम्प्रूव कर जाती है, यानी कि देखा जाता है कि दो तरीके से प्रॉपर्टी का विधि के प्रवर्तन द्वारा ट्रांसफर किया जा रहा है। अब बात आती है कि जो प्रॉपर्टी का ट्रांसफर हो रहा है तो कैसे होना चाहिए। लोक नीति का सिद्धांत यहाँ लागू हो जाता है, यानी कि नोटिस, और दूसरा होता है सम्यक सतर्कता, उचित सावधानी, बोनाफाइड परचेजर विदाउट वैल्यू। तो once a mortgage always a mortgage, बंधक बंधक ही रहेगा, कभी विक्रय का रूप नहीं ले सकता है। प्रॉपर्टी हमने आपको बंधक कर दी है, लेकिन हम उसको चाहें तो हम उसको वापस भी ले सकते हैं, भले ही आप 100 साल तक प्रॉपर्टी रखे रहे। तो once a mortgage always a mortgage, यानी बंधक बंधक ही रहता है, उसको विक्रय का रूप नहीं दिया जा सकता है। तो जहां पर अगर ओनरशिप जा रही है तो इसका मतलब स्वामित्व का ट्रांसफर आपका हो रहा है, प्रॉपर्टी आपको ट्रांसफर की जा रही है, कैसे? ऑनरशिप में। तो आज हम बात करने वाले हैं TRANSFER_OF_PROPERTY में कि आपको जो पढ़ना है उसमें आपको 1 जुलाई 1882 देख लेना है, एक्ट नंबर 4 देख लेना है। अब बात आती है कि इसमें हमें जो क्वेश्चन मिलने वाले हैं तो कई सारे हमको क्वेश्चन मिलेंगे। तो दूसरी बात अब समझ लेते हैं कि पट्टा क्या होता है, विक्रय क्या होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, गिफ्ट क्या होता है, ये सारी चीजें हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले आप खोलेंगे इंटरप्रिटेशन क्लॉज, जिसको कहा जाता है सेक्शन नंबर फर्स्ट, जो उसमें लिखा है बेयर एक्ट, आप खोल लीजिए। 1 जुलाई 1882 को ये इन्फोर्स हो गया। ये बात आपको समझ में आ गई। दूसरा बात आप देखेंगे जो दिया गया है सेक्शन नंबर 2, उसको रिपील कर दिया गया है। सेक्शन नंबर 3 पे आ जाइए आप। आज हम आपको चार डेफिनेशन बताएंगे और चारों में से आपके दो क्वेश्चन बनने वाले हैं। एक तो इमूवेबल प्रॉपर्टी, जिसको कहा जाता है संपत्ति, यानी कि अचल संपत्ति की परिभाषा। दूसरे में आप देख लेंगे जब आवसीयत, यानी आवसीयत क्या होता है, और तीसरे में आप देख लेंगे कि एक तो इसमें हम नोटिस का सिद्धांत पढ़ लेंगे और अनुप्रमाणित। तो आज हम चार चीजें देखने वाले हैं डेफिनेशन क्लॉज में। तो पहले सरसरी नजर से हम देख लेते हैं एक बार क्या, यानी कि हमें किस किस चैप्टर में किस किस सेक्शन में कहां से कहां तक पढ़ना है। तो सबसे पहले दोस्तों इस बात को ध्यान रखिएगा कि आप TRANSFER_OF_PROPERTY पढ़ ही नहीं रहे हैं, आप लोगों को पढ़ा भी सकते हैं। तो Bihar स्पेशली judiciary के लिए आप लोगों की परीक्षा नज़दीक है और मेरी शुभकामना है कि आप लोग साथ-साथ पढ़ते जाएं, लेकिन आप इस बात को भी जान लीजिए कि आप जो चीज़ें पढ़ रहे हैं उसको आप कॉन्शियस में लेते जाइए, क्योंकि आपको TRANSFER_OF_PROPERTY पढ़ने का एक तरीका मिल गया है। तो बात आती है, सबसे पहले हम देखते हैं यानी चैप्टर नंबर फर्स्ट। तो आप जान लीजिए first chapter, second chapter, third, fourth, five, six, seven, eight, आठ चैप्टर कुल हैं TRANSFER_OF_PROPERTY में। लोग TRANSFER_OF_PROPERTY देख के डर जाते हैं क्योंकि लैंग्वेज उसकी समझ में नहीं आती है, लेकिन आज हम आपको बेयर एक्ट की लैंग्वेज बताएंगे कि इसका मतलब क्या होता है और आप कैसे पढ़ने वाले हैं। तो देखिए चैप्टर नंबर फर्स्ट आप खोल लीजिए, जिसको कहा जाता है प्रारंभिक, यानी कि उसमें आप जान लीजिए section number first, second, third, fourth. तो फर्स्ट तो फर्स्ट जुलाई एटीन टू को लागू हो गया, ठीक है। सेकंड में आप देख लेंगे निरसित हो गया, और थर्ड में सीधा सीधा इंटरप्रिटेशन क्लॉज, डेफिनेशन क्लॉज है, जिसमें हम देख लेंगे सबसे पहले देख लेंगे प्रॉपर्टी, यानी कि चल संपत्ति अचल संपत्ति दोनों को अलग कर दीजिएगा क्योंकि निगेटिव डेफिनेशन दी हुई है। तो अचल संपत्ति की परिभाषा तो पूछा जाता है आपसे क्वेश्चन, जान लीजिए पूछा जाता है क्वेश्चन के संपत्ति की परिभाषा TRANSFER_OF_PROPERTY में दी गई है कि नहीं दी गई है। तो चार ऑप्शंस आएंगे उसमें, अचल संपत्ति, चल संपत्ति और दूसरा इनमें से कोई नहीं, और तीसरा आ जाएगा दोनों। तो संपत्ति की परिभाषा नहीं दी गई है, इमूवेबल प्रॉपर्टी, अचल संपत्ति की परिभाषा दी गई है। तो यहां से आपको क्वेश्चन मिलने वाला है कि कौन सी परिभाषा दी गई है और कौन सी परिभाषा नहीं दी गई है। तो आ गया स्थावर संपत्ति। अभी हम टच में करेंगे, अभी हम, अ, टॉपिक पे आने वाले हैं। तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन बन जाएगा कि भारतीय, सॉरी, TRANSFER_OF_PROPERTY में, ठीक, the TRANSFER_OF_PROPERTY act number 4 में संपत्ति की परिभाषा दी गई है, सेक्शन नंबर 3, सेक्शन नंबर 5, इनमें से कोई नहीं और चल संपत्ति। तो आप क्या बताएंगे, सेक्शन 3 में जो परिभाषा दी गई है वो स्थावर संपत्ति की दी गई है, जो आपको मिलने वाली है। दूसरा क्वेश्चन आपको मिलेगा आवासीयति, तो किसमें दी गई है, डेफिनेशन क्लॉज में। आज भी हम विस्तार से पढ़ेंगे। तीसरी बात पढ़ेंगे आप, उसमें एक और देखेंगे अनुप्रमाणित, फिर देखेंगे आप सूचना, एक्सनेबल क्लेम, ये सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं किसमें, डेफिनेशन क्लॉज में। तो हम इसमें ये भी देख लेंगे सूचना क्या होती है और कितने दिन की सूचना देनी चाहिए, अनुप्रमाणित क्या होता है, आवासीयति क्या होता है, ठीक है, संपत्ति क्या होती है। तो TRANSFER_OF_PROPERTY में सबसे पहले सेक्शन नंबर 3 में हम डेफिनेशन क्लॉज देख लेंगे। उसके बाद मोस्ट आ जाता है चैप्टर नंबर 2, जिसे कहा जाता है संपत्ति के अंतरण के विषय में, यानी ये आपका चला जाता है सेक्शन नंबर 5 से लेकर 53 ए तक। अब ये भी जान लीजिए कि चैप्टर नंबर 2 जब आप पढ़ेंगे तो उसमें दो पार्ट है, ए पार्ट और बी पार्ट। हमने लिखा नहीं है लेकिन आप जान लीजिए ए पार्ट और बी पार्ट। तो ए पार्ट जो दिया है सेक्शन नंबर 5 से लेकर 37 में, उसमें दो बातें दी गई हैं। जो ए पार्ट है उसमें स्थावर संपत्ति और चल संपत्ति दोनों के विषय में बताया गया है, लेकिन सेक्शन नंबर 38 से लेकर 53 ए तक जब आप देखेंगे तो भागिक पालन के सिद्धांत तक जाता है, उसमें केवल इमूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में बताया गया है। तो हो गए ना दो पार्ट आपके, खुल गया ना दिमाग। देखिए चैप्टर नंबर फर्स्ट आप आ जाएंगे 1 से लेकर 4, चैप्टर नंबर सेकंड 5 से लेकर 53 ए, दो पार्ट, यानी सेक्शन नंबर 5 से लेकर 37 तक आप आ जाएंगे। उसमें सीधा सीधा बता दिया गया है इमूवेबल प्रॉपर्टी और मूवेबल प्रॉपर्टी के विषय में कौन सी चीजें ट्रांसफर की जा सकती हैं, कौन सी चीजें ट्रांसफर नहीं की जा सकती हैं।
ठीक है, उसके बाद आ जाएंगे आप सेक्शन नंबर 38 से लेके 53 ए में, जो लास्ट तक जाता है भागिक पालन का सिद्धांत, उसमें आप पहुंच जाएंगे कहाँ, केवल इमूवेबल प्रॉपर्टी के विषय में। तो यहां से आपका दो पार्ट क्लियर हो गए। फिर आपका आ जाता है विक्रय। तो विक्रय में हमेशा क्या होता है, ऑनरशिप जाता है, हित नहीं जाता है, इंटरेस्ट का ट्रांसफर नहीं हो रहा है। कैसे जा रहा है, आपका विक्रय हो जा रहा है। तो विक्रय में आपका चला जाएगा सेक्शन नंबर 54 से लेकर आपका सीधा चला जाएगा 56 तक। तो आपको यहाँ क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो विक्रय क्या होता है, किसी वस्तु को बेचना, बेच दिया, इसमें क्या जा रहा है, इसमें हमारा ऑनरशिप चला जा रहा है। फिर आ जाता है चैप्टर नंबर 4, जो आ जाता है आपका मॉर्गेज रिडेम्पशन। तो आप पढ़ेंगे इसमें रिडेम्पशन और मॉर्गेज कैसे किया जाता है, मॉर्गेज के प्रकार क्या होते हैं। तो सेक्शन नंबर 58 से लेकर आपका चला जाएगा 50 यानी कि 104 तक, जिसमें मॉर्गेजर के राइट क्या है, मॉर्गेजी के राइट क्या है, once a mortgage always a mortgage, यानी रिडीम अप फॉरक्लोजर डाउन। तो रिडेम्पशन का जो राइट होता है उसको हमेशा राइट रहता है कि वो कभी भी प्रॉपर्टी को रिडीम करा सकता है। तो किसका राइट होगा, मॉर्गेजर का होगा, मॉर्गेजी का होगा, यही हम पढ़ने वाले हैं। तो मॉर्गेजर के राइट क्या होंगे, लाइबिलिटीज क्या होंगे, मॉर्गेजी की लाइबिलिटीज, इसको कहा जाता है बंधककर्ता और बंधकी। तो समझ लीजिए, देखिए हिंदी और इंग्लिश दोनों को कन्वर्जन में पढ़ा रहे हैं हम। तो मॉर्गेजर के राइट और मॉर्गेजी के राइट यहाँ हम जान लेंगे सेक्शन नंबर 58 से लेकर 104 तक। तो इसमें क्या जा रहा है, इसमें ओनरशिप नहीं जा रही है, ध्यान दीजिएगा, इसमें केवल हित जा रहा है। तो एक होता है ओनरशिप का ट्रांसफर हो रहा है, एक होता है हित का ट्रांसफर, ट्रांसफर हो रहा है। तो इसमें क्या जा रहा है, इसमें ऑनरशिप नहीं जा रही है, इसमें केवल हित ट्रांसफर हो रहा है। फिर आता है आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट, यानी कि जिसको कहा जाता है पट्टा। तो पट्टा और बंधक दोनों में अंतर होता है, समझ लीजिएगा। बंधक किसी को रख देना प्रॉपर्टी को और पट्टा कर देना, दोनों में अंतर है, समझिएगा। तो पट्टा चला जाता है 105 से लेके 117 तक। तो जब हम पढ़ते हैं पट्टा, तो एक होता है लेजर, एक होती है लेजी। तो लेजर के क्या राइट होंगे, लेजी के क्या होंगे, और पट्टे का समापन क्या होता है, इसमें आ जाता है पट्टे और लाइसेंस में अंतर। देखिए प्री मेंस इंटरव्यू तीनों में आपको मिलने वाला है। तो पट्टाकर्ता के अधिकार और पट्टा ग्रहीता के अधिकार, तो इसमें आ जाता है सेक्शन नंबर 105 से 117 चैप्टर नंबर 5। तो आप इसमें देखेंगे जो पट्टा होता है तो इसमें ऑनरशिप नहीं जाता है, तो पट्टे में टाइम पीरियड होता है, समझ लीजिए। तो जब तक पट्टे में टाइम पीरियड होता है तो होता है ईयर टू ईयर लीज, और मंथ टू मंथ लीज। और पट्टे का प्रवर्तन कैसे कराया जा सकता है कि हम पट्टे को इन्फोर्स करा दें। हमारे पास एक मकान है, हमने उसको पट्टे पे दे दिया है, जिसको कहा जाता है किराया। तो हमारे पास क्या मिल रहा है? किराया मिल रहा है, उसका प्रतिफल हमें मिल रहा है। तो पट्टा क्या होता है ये भी हम जानेंगे। इसमें ओनरशिप नहीं जाती, इसमें इंटरेस्ट का ट्रांसफर होता है, यानी हित जाता है हमारा। और पट्टा एक तरीके से कैसा होता है? इमूवेबल प्रॉपर्टी का होता है। इमूवेबल प्रॉपर्टी का पट्टा नहीं होता है, वो गिरवी हो जाता है। तो जहां पर अगर हम देखेंगे, देखिए कितना बढ़िया आपको मिल रहा है एक एक टॉपिक कि 105 से लेकर 117 में जो आपको पट्टा मिल रहा है, तो पट्टा कैसा होना चाहिए? एक तरीके से आपको नोटिस होना चाहिए कि पट्टा खत्म हो गया, आप घर पे बैठे। तो पट्टे को रिन्यू कैसे कराया जाए? जैसे लाइसेंस होता है ना, उसी तरीके से एक पट्टा भी होता है। तो एक इसमें टाइम पीरियड होता है, तो मासानुमासी पट्टा, वर्षानुवासी पट्टा। जैसे ईयर टू ईयर होता है, एक जुलाई से हमारा जो कृषि वर्ष शुरू हो जाता है, तो जुलाई से जो कृषि वर्ष चल रहा है, तो आप जानते हैं ना, खरीफ की फसल, जायद की फसल और एक और जो फसी फसल होती है, तीनों फसलों का अलग अलग होता है। तो टाइम पीरियड वन से एक साल का पट्टा हो रहा है, तो वो कौन सा पट्टा होगा? कृषि का पट्टा होगा। और मंथ टू मंथ होगा वो किराएदारी का पट्टा जिसे कहा जाता है। यानी पट्टे में फिर से जान लीजिए स्वामित्व का अंतरण नहीं होता है। तो ध्यान देने वाली या बात है कि पट्टा क्या होता है, एक तरीके से हित का अंतरण होता है, सेक्शन नंबर 105 से लेकर 117। दूसरा बात आती है चैप्टर नंबर 6, जिसको कहा जाता है बिल ऑफ एक्सचेंज, यानी एक्सचेंज कर दिया, हमारे पास 100 रुपए हैं, हमने आपसे उससे चेंज ले लिया, तो एक्सनेबल क्लेम। तो इसमें हम जानेंगे सेक्शन नंबर 3 का अनियोज्य दावे। तो actionable claim, bill of exchange, यानी कि जब हम बात करते हैं विनिमय, बिल ऑफ एक्सचेंज, तो जब हमने देखा बिल ऑफ एक्सचेंज अगर करते हैं तो बात आती है कि मेरे पास 100 रुपए हैं और मैंने आपको वो दिया और आपसे चेंज कर लिया, तो एक तरीके से विक्रय का ही रूप होता है कि हमने आपको पैसे दिया और वस्तु ले ली। तो जब बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करते हैं, यानी एक्सचेंज की, जो आप समझ लीजिएगा, थोड़ा वेयरेट देख लीजिएगा, कहीं इधर उधर हो तो थोड़ा देख लीजिएगा, लेकिन एक्सचेंज की बात करते हैं हम, तो हमने आपको अगर हंड्रेड रुपीज़ दिया, उसका हमने चेंज ले लिया, यही होता है एक्सचेंज। तो सेक्शन नंबर 118 से 121 तक हम ये पढ़ लेंगे। अब बात आती है यानी कि गिफ्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपका चैप्टर है, यहां से आपके कम से कम 3 क्वेश्चन बनते हैं गिफ्ट से, जिसको कहा जाता है दान। तो दान देना एक ऑनरशिप होता है कि अगर कोई किसी व्यक्ति को कोई वस्तु देता है, चाहे वो मूवेबल प्रॉपर्टी हो चाहे इमूवेबल प्रॉपर्टी हो, तो गिफ्ट का मतलब होता है कि आपने किसी को ऑनरशिप सौंप दी, तो इसमें हित का ट्रांसफर नहीं होता है, इसमें ऑनरशिप चली जाती है, यानी मृत्यु सैया पर दिया गया दान शून्य हो जाता है। तो गिफ्ट कैसे देना चाहिए? किसी जीवित व्यक्ति को जीवित व्यक्ति द्वारा गिफ्ट दिया जाना चाहिए, मरने के बाद ये प्रोवेल नहीं करता है। तो गिफ्ट में क्या जा रहा है? ऑनरशिप दिया जा रहा है। लेकिन आजकल देखते हैं अगर गर्लफ्रेंड गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है तो क्या करते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट दे देते हैं और थोड़ा ब्रेकअप हो गया तो वापस ले लेते हैं। ये गिफ्ट थोड़ी ना है, गिफ्ट में तो आपकी ओनरशिप जा रही है। लेकिन क्या करते हैं लोग आजकल गिफ्ट दे के भी वापस ले लेते हैं। ऐसा गिफ्ट नहीं लेना चाहिए, ऐसा गिफ्ट दुर्बरदान हो जाता है। तो जहां पर फूल हैं वहां कांटे भी आपको चुनना पड़ेंगे। तो देखते हैं आप, अब इसमें गिफ्ट में देखिए दो चीज चीजें होती हैं कि जब आपने अगर देखा कि अगर किसी को गिफ्ट दिया जा रहा है तो आप ऐसे दीजिए कि आपने उसको ओनरशिप दे दी। लेकिन कंडीशन यहाँ आ जाती है कि अगर कोई एग्रीमेंट किया गया है, कोई अगर आपने शर्त लगा दी है तो वो कंडीशन अलग हो जाएगी, लेकिन गिफ्ट में ओनरशिप जाती है सेक्शन नंबर 122 से लेकर 129 तक। तो इसमें दुर्भरदान भी हम देख लेंगे और गिफ्ट में क्या क्या होता है 122 भी हम देख लेंगे, कौन सी वस्तु का गिफ्ट दिया जाता है। तो जीवित व्यक्ति द्वारा किसी जीवित व्यक्ति को गिफ्ट दिया जा रहा है, मरने के बाद गिफ्ट नहीं दिया जा सकता है, ये प्रोवेल नहीं करेगा। तो सेक्शन नंबर 122 से लेकर एक सौ उनतीस तक देख लेंगे। और लास्ट आ जाता है चैप्टर नंबर यानी कि 8, जिसको कहा जाता है सेक्शन नंबर 130 से लेकर 137 तक। तो ये हमने एक चीज देख ली कि क्या क्या चीजें होती हैं। अनियोज्य दावे अभी हम देखेंगे, उसके बाद वसीयत देखेंगे, प्रॉपर्टी देखेंगे। तो एक लाइन में हम समझ लेते हैं कि क्या क्या हमें TRANSFER_OF_PROPERTY में पढ़ना है। तो फ्रेंड्स आपसे इस बात के लिए हम कहना चाहेंगे कि इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए, लोगों को पहुंचाइए, जिससे और लोगों को भी इस चीज़ का लाभ मिल मिल सके। और आप अपने YouTube चैनल पर इस पर एक पेड ग्रुप ज्वाइन कीजिए, क्योंकि बहुत जल्दी पेड ग्रुप ज्वाइन होने वाला है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के कॉल कॉल्स आ रहे हैं कि मैम आप कब से रनिंग में पढ़ाना शुरू करेंगे, लेकिन आपको हम वीडियो देते रहेंगे जिससे आपकी प्रिपरेशन में कोई बाधा उत्पन्न ना हो। तो आप लोग इसको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए और लाइक का बटन दबाइए और सबको बताइए कि हमको TRANSFER_OF_PROPERTY किस तरीके से पढ़ना है और BIHAR JUDICIARY में आपको स्पेसिफिक रूप से स्पेसिफिक रूप से बार बार बता रहे हैं हम, स्पेसिफिक रूप से आपको ये सारी चीजें मिलने वाली हैं। इसमें से आपके 12 क्वेश्चन अभी मैं डिस्कशन कर देती हूँ कि आपको क्या-क्या मिलने वाला है। तो देखिए सेक्शन पे थोड़ा आ जाइए कि हमको इसमें क्या-क्या मिलने वाला है। तो सबसे पहले हम अभी डेफिनेशन पे नहीं जाएंगे, प्रॉपर्टी की डेफिनेशन पे अभी हम पढ़ते हैं आगे। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं फर्स्ट जुलाई 1882 को ये लागू हुआ। इसमें कितने चैप्टर हैं, 8 चैप्टर है और इसमें कितने सेक्शन है, 137 सेक्शन है। अभी अभी आप बेयर एक्ट पढ़ने के बाद जितना मैंने बताया है आप क्वेश्चन लगाना सॉल्व कर दीजिए, आपको इसमें से अभी 10 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। देखिए कहाँ कहाँ से मिलेंगे, और वो क्वेश्चन जो आप लगाएंगे तो आप ये जान लीजिएगा कि आप एग्जाम रूम में जैसे ही बैठेंगे, आप जैसे ही क्वेश्चन पेपर देखेंगे, आपको 12 से 15 क्वेश्चन जितना पूछा जाता है, चाहे वो प्रीलिम्स के लिए हो, मेंस के लिए हो, इंटरव्यू के लिए हो, चाहे किसी भी स्टेट की आप JUDICIARY की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए, और जहां तक अगर आप लीगल एडवाइजर और जो भी पोस्ट होती हैं लॉ से रिलेटेड, आप कहीं भी किसी फर्म में, किसी फर्म में भी इसकी आवश्यकता पड़ती है, तो TRANSFER_OF_PROPERTY के कम से कम आपको 10 से 12 क्वेश्चन श्योर मिलने वाले हैं, चाहे वो यूपी JUDICIARY हो या किसी भी स्टेट का हम पर्टिकुलर ले लेते हैं, राजस्थान हो, कहीं भी हो। तो आपको 12 से 15 क्वेश्चन मैं ऐसे दूंगी कि आपको वो मिल जाएंगे, और मुश्किल से आपको 10 क्वेश्चन पढ़ना है जो मेंस के लिए होते हैं, वो हम पॉइंट पॉइंट में बता देंगे क्या क्या टॉपिक आपको इंपॉर्टेंट होते हैं, उसको हम आपको आंसर राइटिंग भी सिखाएंगे कि इसमें आपको कैसे लिखना है। प्रीलिम्स में तो आपको क्वेश्चन से केवल केवल बेयर एक्ट से मिल जाएगा, कहीं आपको और जाने की जरूरत नहीं है। मेंस में हम आपको बताएंगे कि बेयर एक्ट आपको लिखने का तरीका कैसे आएगा। मेंस में हम आपको बताएंगे कि बेयर एक्ट का जो मतलब होता है, हमको कितने शब्दों में और कितना कंसाइज मैटर करके लिखना है, जिसको कहा जाता है गागर में पूरा सागर भर दिया। तो मेंस के लिए हम आपको उतना टॉपिक बताएंगे, और उसके बाद इंटरव्यू में भी कम से कम आपसे यहाँ से 2-3 क्वेश्चन पूछ लिया जाता है जो मोस्टली इंपॉर्टेंट होते हैं TRANSFER_OF_PROPERTY से, बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, एज ए कॉन्ट्रैक्ट से भी बनते हैं, लेकिन इसमें से आपको कम से कम 2 से 3 क्वेश्चन यहाँ से मिल जाएगा इंटरव्यू के लिए भी। तो जो स्टूडेंट भी प्रीलिम्स दे रहे हैं अभी JUDICIARY के लिए, BIHAR के लिए, और अभी छत्तीसगढ़ की भी वैकेंसी JUDICIARY की आई हुई है, उसके लिए भी स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, वो भी दे रहे होंगे, तो यानी उनके लिए भी ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारा। छत्तीसगढ़ JUDICIARY के लिए भी क्लास चलने वाला है और आप लोग उसमें भी पढ़ सकते हैं। और उसके साथ साथ लाइव क्लास हमारी स्टार्ट होने वाली है और पेड ग्रुप ज्वाइन होने लगे हैं, तो आप लोग भी इसको ग्रुप को ज्वाइन करिए, शेयर करिए और सबको बताइए कि हमको जो मैटर मिल रहा है बहुत सटीक मैटर मिल रहा है, जो आपके सारे क्वेश्चन आने वाले हैं। अब बात आती है कि अब एक बार और देख लीजिए कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बन रहा है, ध्यान देने की बात है। यानी कि TRANSFER_OF_PROPERTY का जो आप देखेंगे सेक्शन नंबर 1 से लेकर 4 तक में आपको जो प्रॉपर्टी का TRANSFER_OF_PROPERTY के क्वेश्चन मिलेंगे। तो सेक्शन नंबर 1 से लेकर 4 तक में आपको डेफिनेशन क्लॉज से मिल जाएगा क्वेश्चन, जिसमें आपको सबसे पहले मिलेगा कि संपत्ति की परिभाषा नहीं दी गई है, स्थावर संपत्ति की परिभाषा दी गई है। ठीक, यहां से आपको मिल जाएगा वसीयत नहीं आवसीयत, अनुप्रमाणित सूचना, एक्सनेबल क्लेम, यहां आपको मिल जाएगा। आपको सेक्शन नंबर 5 से 53 ए तक के क्वेश्चन जो मिलने वाले हैं, सेक्शन 5 क्या अंतरण किया जा सकता है क्या नहीं, सेक्शन नंबर 10 में आपको मिल जाएगा, 13 मिल जाएगा, अ, सेक्शन 10 देख लीजिएगा, 13 देख लीजिएगा, और उसके बाद संचयन सेक्शन 17 देख लीजिएगा, उसके बाद आप देख लीजिएगा 19, 21 और उस, उसके बाद 22, 26, 29 यहाँ से आपको पढ़ना है। और सेक्शन नंबर आपको 34 देख लेना है और इसके साथ साथ 35 देख लेना है। और आपको यहाँ से जो सेक्शन देखना है भागिक पालन 53 ए पार्ट परफॉर्मेंस यहाँ आप देख लेंगे। और मोस्टली आपको यहाँ से कम से कम 3 से 4 क्वेश्चन मिल जाएंगे। चैप्टर नंबर 5 से 53 ए हम ये विस्तार से डिस्कशन करेंगे, लेकिन अभी आप केवल ये जान लीजिए कि आपको इसमें क्या-क्या जानना है। समय कम रहने के साथ साथ हम आपको कम समय में अच्छी चीजें बता देते हैं। और 54 से लेके 56 तक जिसमें कहा जाता है विक्रय, तो विक्रय में आप सेक्शन नंबर 54 और 56 में मार्शलिंग, यहाँ से आपको 2 क्वेश्चन मिल जाएगा। और 58 से लेके 104 यानी बंधक, तो बंधक से आपको कम से कम 2 क्वेश्चन मिलने वाला है। सेक्शन नंबर 150, सेक्शन नंबर 58 से लेकर 104 तक ये चला जाता है। तो इसमें एक और आया था भार, सेक्शन नंबर 100, यहाँ से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। फिर चैप्टर नंबर 5 में आप आ जाएंगे, पट्टे में 105 से 117 तक जाता है, तो सेक्शन 105, 106, 107 से आपको क्वेश्चन मिलेगा। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन मिलेगा 111 से। आप उसके बाद आ जाता है 118 से 121 तक जाता है, यहाँ से ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, इसको ज्यादा जरूरत नहीं है पढ़ने की। तो एक्सचेंज में आपको सेक्शन 118 से मिल सकता है क्वेश्चन, लेकिन मोस्ट आपको जो मिलेगा 122 से लेके 129 जो आपका जाता है, जिसको कहा था गिफ्ट, यहां से आपको 2 से 3 क्वेश्चन मिलेंगे। और लास्ट में 130 से लेकर 137 तक जाता है, तो इसमें से आपको एक आध क्वेश्चन मिल सकता है। तो हमने आपको बता दिया ना, आ गया ना आपको समझ में कि आपको 10 से 12 जो क्वेश्चन मिलने वाले हैं वो TRANSFER_OF_PROPERTY में इन चैप्टर और इन सेक्शन से मिलने वाले हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक में हम तैयार करेंगे सेक्शन नंबर 3 का, जिसमें हम पढ़ेंगे डेफिनेशन क्लॉज। तो हम देखेंगे स्थावर संपत्ति की परिभाषा रिलेट करके पढ़ेंगे आईपीसी के सेक्शन नंबर 22 और सेक्शन नंबर 378 जिसको कहा जाता है चोरी, थेफ्ट।
तो आगे जो आपको वीडियो में मिलने वाला है नेक्स्ट टॉपिक, तैयार रहिए, दिमाग को खोले रखिए, बेयरर को खोले रखिए और पढ़िए, और उसके साथ साथ आप इन चीज़ों को समझिए। तो आज का जो हमने आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक दिया है TRANSFER_OF_PROPERTY, उसको आप मेहनत से कवर करिए और लाइक करिए, शेयर करिए। Thank you.